कि नमस्कार दोस्तों कैसे हैं अप लोग चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है यक फ़र से जीसा कि आप देख रहे हैं कि साइंस के हम most important question कर रहे हैं और अभी तक हमने part 1 में किया था कि science के important question जिसमें की 100 question complete किये थे आज हम कर रहे है part 2 अगर आपको ये part 2 पसंद आए और आपको question अच्छे रहे हैं क्योंकि ये question जो है प्रिवीजर question है लगवाग ऐसे 500 question करेंगे पहले हम फिर अगली next part मिलेंगे 500 question तो आपको 1000 question में ऐसे दूँगा with PDF, PDF भी दे रहा हूं आप discussion में जाकर PDF डाउनलोड कर लेना नीचे से दी गई है अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीस लाइक करना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को अगर आप पहली वार आए हो तो ठीक है आईए हम सुरू करते हैं अपना एक पीडियो question number 1 नोबल पुरुसकार से सम्मानत होने वाले बिस्व की प्रिथम महिला विज्ञान के छेतर में कौन थी तो वह कौन थी वही नोबल पुरुसकार सम्मानत होने वाले प्रिथम महिला वो थी मैडम क्यूरी जो की बहुत एक विज्ञान के छेतर में इनको क्या मिला था नोबल पुरुसकार दिया गया था 1930 में पूछा गया एक्जाम में आपके अगला question पानी में सोई तो डूब जाती है जबकि भारी भारी समुद्री जहाज तेरते रहते हैं क्या कारण है तो इसका कारण क्या है जहाज के डूबे हुए भाग से हटाए गया पानी का भार सारे जहाज के बराबर होता है यानि कि जो टोटल जहाज का बजन है उसके दौरा हटाए गया पानी के भार के बराबर होता है इसलिए वह प्लवन करता है सुई के द्वारा हटाए गए पानी का बहार सुई के बहार से कम होता है जिससे सुई पानी में डूप जाती है यही रीजन है आंगे देखते हैं भारत को सुदेश निर्मित यानि की इंजीनियसली वुल्ट दूसरी पीडी का पिर्थम उपगर है कौन सा है तो यह कुश्चन भी आया है तो भारत में सुदेश निर्मित दूसरी पीडी का पहला उपगर है कौन सा है वो इंसेट 2A सूर के प्रकास की साहता से सरीर के में किस बिटामिन का निर्मान होता है सूर की प्रिकास की साहиता से सरीर में बितामिन D का निर्मान होता है आप हैम बढ़ते हैं हैली पुचल तारा कितनी वरसबा दिखाई देता है किन तरंगों की साहिता से चमगादर रात में सुरक्षित उड़ते है तो चमगादर जो है वो परासरब तरंगें उत्पन करते हैं इसी की साहिता से ये उड़ते हैं HIV विशाडू से कौन सा रोग होता है HIV जो विशाडू है यानकी Human Immuno Deficiency of Virus इससे AIDS रोग होता है Acquired Immuno Deficiency Syndrome इसके AIDS का पूरा नाम है रक्त का ठक्त का जमाने में कौन सा बिटामिन साहिक होता है तो बिटामिन के जो की रक्त का ठक्त का जमाने में साहिक होता है Ampere Second किसका मात्रक है तो आवेस का मात्रक जो होता है Ampere Second ठीक ये आवेस का मात्रक होता है Laughing Gas किसको बोलते हैं? Nitrous Oxide को हम Laughing Gas बोलते हैं एक होलती है NO, एक होलती है NO2, तो यह है nitrogen dioxide और यह होती है nitrous oxide, N2O, इसको बोलते हैं N2O, nitrous oxide. अंगे बढ़ते हैं अंगे question की और, बाहा चुमकी यह लिखा है कि बाहा चुमकी प्रवावों से बैग्यानिक इंतरों की रक्षा की जाती है, तो क्या है लोहे कबर में रख कर, तो जो चुमकी बाहा चुमकी प्रवावों से बैग्यानिक इंतरों की रक्षा करने के लिए हम तो परमाडू बिजली घरों में किस प्रकार की नुकलियर अब करिया होती है यह होती है आपकी नुकलियर सल्लियन अब करिया जिसको बोलते है नुकलियर फ्यूजन फिजन नहीं है फिजन होता है विखंडन आगे हम बढ़ते हैं कि जी करणों पर किस प्रकार का आवेस होता है तो जी करणों पर किसी भी प्रकार का आवेस नहीं पाया जाता है याद रखिए अगला कुश्चन रेडियो कारवन तिती निर्धारन बिधी का उपयोग किसमिक होता है तो जीवासमों की आयू का पता लगाने के लिए हम रेडियो कारवन डेटिंग का प्रियोग करते हैं सरीर का सारा रक्त किस के माध्याम से सुध्ध होता है तो शरीर का सारा रक्त जो है वो ब्रक्षों के माध्याम यानि किड़नी के माद्यम से सुद्ध होता है फिर से देखेंगे सरीर का सारा रक्त किसके माद्यम से सुद्ध होता है तो किड़नी के माद्यम से PDF आपको description में मिल जाएगी तो वहाँ से जाके download कर लीजिए अगला देखो Hydrophite किने कहते हैं जरिये पौदों को हम Hydrophite कहते हैं जो जल में उगराए पौदे हैं उनको हम Hydrophite कहते हैं दो समानतर दरपणों के बीच रखी बस्तू की कितने पृत्वम बनते हैं तो दो समान दरपणों के बीच कोई बस्तू रख दी जाए तो उसके अनंत पृत्वम बनने की संभावना रहती है यानि कि बहुत सारे पृतिविम ऐसे बनते हैं अगला कुश्चन दो समांतर दरपड़ों के बीच अभी तो को मैं इतनी स्पीड में इसली कर रहा हूं क्योंकि हमें टोटल हंडर्ड कुश्चन करना है और यह सभी बन लाइनर है तो आपको सब रिवाइज करने की जुरुरत होगी इसमें दो समांतर दरपड़ों के बीच रखी बस्तू का सबसे अधिक चमकीला पृतिविम कौन सा होता है तो यह होता है दूसरा पृतिविम जो है वो सबसे चमकीला माना जाता है तेल का जल के तल पर फैल जाने का क्या कारण है तो तेल का प्रिष्ट तनाव जल की प्रिष्ट तनाव से कम होने के कारण ही तेल जल के प्रिष्ट पर फैल जाता है पैंसिल का लेट किसका बना होता है यानि कि पैंसिल की जो नोक होती है उपर वाली ये बनी होती है अपकी ग्रेफाइट की सड़क पर चलने की अपेच्छा बरफ पर चलना कठिन होता है क्यों? सड़क पर चलने की अपेच्छा बरफ पर चलना कठिन होता है क्योंकि बरफ में सड़क की अपेच्छा घरसरन कम होता है और अच्छा खासा होता है इसलिए हम अच्छे से चल बाते हैं लोलक गड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों होती है तो लोलक की लंबाई बढ़ जाने से उसका अपवर्थ का आवर्थ काल बढ़ जाता है जिससे गड़ी सुस्त हो जाती है अगला कुश्चन उच्छे स्थानों पर पानी सौ डिग्री सल्सियस से कम ताप पर क्यों उबलता है क्योंकि वहां का बायोमेंडली दाव कम है जहां पर बायोमेंडली दाप कम होगा वहां पर सौ डिग्री से कम पर ताप मान पर उबल जाएगा आपका पानी पीतल मिस्रदातु है किसका बैरी इंपोर्टन्ट कुश्चन ये तो बहुत ज़दा बार पूछा गया है मैं कहूंगा इसको आप IMP टिक करके रखिए पीतल जो है किसका मिस्रदातु है तावा और जस्ते का इनने की जैडन पिलस कॉपर सी यू का ठीक जैडन तीस और कॉपर उनतिस आपको पता होना सब्सक्राइब इनका परमाणुकर मांग आंगे बढ़ते हैं गैसों के दाव याद करने वाले यंद्र क्या कहलाता है तो गैसों का दाव याद करने वाले यंद्र को हम मैनोमीटर कहते हैं भावा एटॉमिक रिसर्ट सेंटर इस्टित पांचभा न्यूकलियर रिक्टर का और क्या नाम है नाम है धो भावा एटॉम मेक रिसर्च सेंटर है स्ट्र र вамиा में स्टित जो क्रोंच़ बढ़ते हैं और आई होब यू आर इंज्ज़ॉयर वीडियो अगनासी रस में पाय जाने वाला एन रोटीन ये पैपक्समें बदलता है तो यह चोटे-चोटे पैप्टाइट्स तो कौन को बदल दता है कि चोटे-चोटे peptides में मनस्चमें दाद, यानि के ringworms जो है, रोग कारण कबग का क्या नाम है यानि के ringworms जो है, किस के कारण फैल जाते हैं सरीर में, तो ये हमारे micro sporum micro sporum के कारण फैलते हैं आपके जो दाद बगर होते हैं, इनके खुजली, जिसको हम बोलते हैं, इचिंग, इसकरवी नामक रोग किस बिटामिन के कमी की कारण होता है, तो बिटामिन C की कमी की कारण इसकरवी रोग हो जाता है, सबसे भारी धातू कौन सी है, ये बहुत बार पूचा गया है, गुर्बडी में ये रेलवे का, हर बार पूचा गया है, सबसे भारी धातू है औस्मियम बिदुत का सबसे अच्छा चालक क्या है तो बिदुत का सबसे अच्छा चालक है चांदी जो कि बिदुत का सबसे अच्छा चालक माना जाता है पोटेशियम का IS के यानि की कार्नेलाइट का सूत्र क्या है तो potassium का ही IS के एक carnelite यह तो दोनों question यहां से बनते हैं पहले तो potassium का IS के का नाम बताईए carnelite और उसका सूत्र पूछेगा है तो भाईए यह लिखा है सूत्र KCL, MgCl2, 6H2O, यह सूत्र आपके सामने आगे बढ़ते हैं, uranium Uranium के नाबिकी विखंडन में अंत्ता क्या प्राप्त होता है तो uranium के नाबिकी विखंडन में अंत्ता सीसा प्राप्त होता है ठीक है, इसीच को याद रखिए धनी की मापने की एकाई क्या है? Very very important question, धनी के मापने की एकाई decibel है stainless steel किन्द हथुआ को मिस्ड़त करके बनाया जाता है stainless steel, chromium, loha और nickel को मिस्ड़त करके बनाया जाता है फिर से देखेंगे, stainless steel किस किस से बना होता है? तो chromium, loha और nickel से बनस्पति विख्यान की वह साका का क्या नाम है? जिसमें सैवाल, यानि की algae का अध्यन किया जाता है पहले भी बताया था, उपर question दिया था, phycology and most repeated question है, ये phycology का algae से आप याद रखेंगे, phycology दूद से दही के जमने वाले जीवाडू का क्या नाम है? तो bacteriolactis, bacteriolactis के कारण है, bacterium delectic acid इसके कारण दूद से दही जमता है अगला है, madmeh की roggy पेसाब में किसकी अधिक्ता हो जाती है? तो madmeh की roggyon में पेसाब में अधिक्ता जो है, वो सुगर बढ़ गया, जिनको भी madmeh की बिमारी होती है, वो सभी सुगर लेवल बढ़ जाने के कारण अगला है स्वाचलिद ब्रेक जिसको बोलते हैं हाइड्रोलिक ब्रेक किस नियम पर आधारेत हैं तो हाइड्रोलिक ब्रेक जो है वो पास्कल की नियम पर आधार पर बने हुए है ठीक है पार्किल अजीब सा नाम दिया गया पार्किल की नियम की आधर पर बने हुए है हाइड्रोलिक ब्रेट DNA संसलेशन का प्रतिपादन किस ने किया था तो DNA संसलेशन का प्रतिपादन कौर्ण वर्ग ने किया था यहां से यह important question बनता है बायो का DNA वाला आंगे बढ़ जाते हैं हम अगले question की उर फोटोग्राफी में प्रयोग्त होने वाले हाइपो का रासानिक नाम क्या है तो फोटोग्राफी में प्रयोग्त होने वाले हाइपो का रासानिक नाम है सोडियम थायो सलफेट इसको हम बोलते तो फोटोग्राफि में प्रयोगत होने वाले हाइपो का रसानिक नाम है सोडियम थायो सल्पेट यही है को पूरा नाम है इसमें की ग्रपक्स का पूरा नाम है जो कि मोपाल गेस टाजडी में फैलीती कव 1994 में 1984 की बात है 1984 में इस समय पर गेहों का बैग्यानिक नाम क्या है टिट्रियंग एस्टेकम या फिर टिट्रिकम बलगेर भी इसका बैग्यानिक नाम है गेहों का अगला देखते हैं ओक्जिनोमीटर से क्या मापा जाता है तो पौधों की रेखी ब्रद्धी यानि की लीनियर ग्रोथ रेट ऑफ प्लांट से हम ओक्जिनोमीटर से नापते हैं अगला कुश्चिन कमरे में रखे रेफरिजेटर का दर्वाजा खोलने से कमरे के ताप पर क्या प्रभा पढ़ता है तो कमरे में रखा हुआ आपका जो फ्रिज है अगर आप उसको खोल देते हैं तो ताप बढ़ जाता है कमरे का ये कई बार पूछा गया है ताप कब बढ़ने पर अर्ध चालगों की चालगता क्या होती है तो ताप बढ़ने पर अर्ध चालग या निकि सेमी कंड़क्टर की चालगता जो है वो बढ़ जाती है ठीक है मनस की स्रबन की सीमा कितनी है तो मनस जो है सिर्फ 20 हर्टस से 20,000 हर्टस तक सुन सकता है इससे ज़्यादा नहीं हराकसीस का रासानिक सुद्र क्या है हराकसीस जिसको बोलते है फेरस सलफेट तो FeSO4 into 7H2 जिसको हम बोलते है हराकसीस कैलोमल क्या है क्या कैलोमल का रासानिक नाम क्या है कैलोमल जो है वो मर्कूरस क्लोराइड है ठीक HGCR जिसको बोलते है मर्कूरस क्लोराइड यही कैलोमल का रासानिक नाम है हीरे की चमक का कारण क्या है यह देखेंगे हीरे की चमक का कारण है उसका पूर्ण आंतृट परावरतन यही हीरे की चमक का कारण है विदुती बृदा का मातरक Newton पिरती कूलाम आपको पता होगा विदुती बृदा का मातरक Newton पिरती कूलाम बीटामे नी का रासानिक नाम टेकोफेरॉल बारी जल क्या है? तो भारी जले हैं हमारा deuterium oxide जिसको हम बोलते हैं क्या D2O यह होता है deuterium oxide ट्रोकोमा रोग किस अंक से सम्बंदित है तो ट्रोकोमा जो है वो आखों से सम्बंदित रोग है आपको पता हैगा Hepatitis B virus किस प्रमुक रोग के लिए जिम्मेदार है Hepatitis B यह जो है वो पोलियो अगर आपके सरीर में है तो Hepatitis B virus के कारण ही होता है पोलियो सरीर में आँगे बढ़ते हैं अगला question देख रहे हैंगे आप के लिखा है कि epilepsy रोग का सम्बंद किस से है तो epilepsy रोग का सम्बंद नारी संस्थान से है उपर वाले question देखा आपने नारी संस्थान से है अगला question है A B रक्त सम्बंद वाला व्यक्ति किस रक्त सम्बंद के व्यक्ति से रक्त गरण कर सकता है तो A B अगर रक्त सम्बंद वाला व्यक्ति है तो यह A से B से A B से और O तो सभी को देता ही है तो उसे भी क्रण कर सकता है चेचक के टीके की खोच किस ने की थी very very important question चेचक के टीकी की खोच Edward Jenner ने की थी Edward Jenner दूद एक आदर्स आहार है लेकिन इसमें एक तक्तिव की कमी है तो उसका नाम क्या है iron और copper की कमी है ठीक और साथ में दूद में क्या नहीं होता है vitamin C vitamin C भी नहीं होता है और नहीं फट जाता है दूद एक पोचक आहार माना जाता है लेकिन इसमें दो तक्तिव की कमी होती है iron और copper की plus vitamin C की selling प्रतिसत selling percentage मुंफली की गुडवत्ता याद करने का एक आधार है पेरामीटर है selling प्रतिसत से क्या ग्याद किया जा सकता है selling प्रतिसत से हम मुंफली में दानों का प्रतिसत पता सकते है selling प्रतिसत से थोड़ा अजीब सा question है ये लेकर चलिए देख लेते हैं आ गया तो कि नाम से जाना जाता है किस बकरी को तो सानेन बकरी है जिसको हम बिस्व की दूद की रानी के नाम से जानते है हस्त चालित चारा काटने की मसीन काफ कटर में फलाई भील किस प्रकार के लोहे का बना होता है ये डलवा लोहे का बना होता है जो हमारा आलाव dus से ढाल जाता है पृती सो ग्राम भैंस के दूद में कितनी उcticamente होती है अरे वा अजीब सा कुश्चन लगभग 90 केलोरी पिर्ती सो ग्राम में लगभग 90 केलोरी उच्चा होती है मनुस के रक्त में लाल रंग का कारण क्या है मनुस के रक्त में लाल रंग का कारान है उसके रक्त में हीमोगलोबिन की उपस्तती है मनुस में गैस्ट्रिक रस जिसको बोलते हैं गैस्ट्रिक जूस किस अंग से स्रावित होता है तो मनुस में गैस्ट्रिक जूस जो है वो अमासाई से स्रावित होता है ठीक है, the origin of species उस तक किस ने लिखी है, the origin of species very important question, और very important book यहां तक की, तो लखी है, यह darwin ने, जो कि जो भी हमारे species के burden कर रही तो उनके बारे में बताया था, वो darwin नहीं बताया था, प्रोसेसर की गती किस मात्रक में मापी जाती है, तो mega heartage या फिर giga heartage में हम किसी भी प्रो DTP का ठीका, लिखा फिर DTP का ठीका बच्चों को किन रोगों से रचा के लिए लगाया जाता है, तो DTP का ठीका बच्चों को lepironis, dipteria, purpurg pretend parłem eating cup, dropping cup, in pain, deeprap pare जो होता है। 12 के मन दो हैके साइकर में मचलियो में स्रस्थन हेतु कौन सांग है किलूम जिसको उरते हैं गिल्स के सांसे लेते हैं मचलिया जो है वो दो कोश्टक दो इन में इनके गड़ता है दो कोश्टक ही होते हैं वाट्सन वा क्रिक को जीव विज्ञान की किस कोश के लिए नोबल पुरसकार दिया गया था तो वाट्सन और क्रिक ने क्या किया था डियने के डवल हेलिकल इस्टक्चर माडल जो इसा बना होता ना आपने देखा होगा इस तरीके से ये वाला डियने का तो यह इन्होंने माडल खो जा था Watson और Crick ने ऐसा माडल देखा होगा आपने इस तरीके से यह वाला यही है हमारा DNA का Herical Structure कुछ इस तरीके से इसमें लाइन भी होती है बीच बीच में अगर मैं आपको दिखा हूँ इतना यही DNA का structure के लिए इन्हें दिया गया था किसको Watson और Crick को क्या नोगल पुरुसकार बैक्टीरिया की खोज किसने की तो Antony One Levenhawk ने बैक्टीरिया की खोज की बिज्यान की वह साखा जिसमें हम घास का अध्यन करते हैं या फिर Agroistology में हम किसका अध्यन करते हैं अग्रो इस्ट्रोजी में हम घास का अध्यन करते हैं और आप एग्रो से समझ जाई एग्रो रूट वाड़ है जोगी घास के लिए पिरियोग करते हैं अगला कुष्चिण्यन kommer मानो शुरीर में vitamin k की निर्मान के संग में होता है तो मानो शुरीर में vitamin k की निर्मान कोलन में बैक्टीरिया द्वार होता है कि पिडियाट्रिक्स को संबंद किससे है तो पेडियाट्रिक्स जो होते हैं डॉक्व यह बच्चों के रोक से सम्मंद दें कि हाइपोग्लासीमिया जो कि आंकि की बिमारी वह थी नाम अगरोग्ड्रक्ट में किसकी कमी करकारण तो रख्त में जब गुलू कोस की कमी हो जाती है तब आपको हंगे बढ़ते हैं रेड लेड का रासानेग सूत्र क्या है तो रेड लेड का रासानेग सूत्र है पीवी त्री-ओ- फॉर जो आपने संदूर देखा है वही चीज़ है यह PB3 ओपोर रासानिक दरश्टी से चीनी क्या है चीनी जो है वो एक कार्वो हाइडरेट सुक्रोज है चीनी किस खनेज में बेवकूफों का सोना यानि कि फूलिस गोल्ड किस खनेज को हम फूलिस गोल्ड के नाम से जानते हैं ये बेवकूफों का सोना इसको हम जानते हैं पाइराइट को हम बेवकूफों का सोना के नाम से जानते हैं पाइराइट को एंटी पाइरेटिक दबा ली जाती है एंटीपारेट की दवा ली जाती ही कब बुखार को कम करने के लिए एंटीपारेट की दवा ली जाती है फोटोग्राफी में परियोकत हाइपो रसानिक रूप से क्या है तो फोटोग्राफी में परियोकत हाइपो जो है वो रसानिक रूप से वीपाइंग पून्डिय बीवारी क्या है है अपने स्वास्त की विसयıyorum रहा हा है है. आङपो पाइप्रूर्याक कोफी में या निके मनी मन हमेरिया कुछ अलग वह यह उता है. नेतर दान में रोबी की आगंगूं में किस बाग की प्रतिरोपन किये जाता है नेतर दान में तो सिर्फ हम कार्णिया को ‎ कार्णियां को ही हम देते हैं अगला कुस्च्चन है पहलाग्रा रोग किसकी कमी की कारण होता है तो पहलाग्रा पहले तो यह समझे बिटामिन 5 की कमी की कारण होता है ठीक है B5 इसके बोलते हैं बिटामिन B5 यह कमी कारण होता है पहलाग्रा और नियासिन की कमी कारण होता है बिटामिन B5 का नाम है निया ठीक टीक बीटू है यह चंद्रमा के तल से आकास का काला दिखाई देने का क्या कारण है प्रकास का प्रकीर्णियन के कारण आकास हमें काला दिखाई देता है चंद्रमा के तल से वो भी नहीं हम प्रतिवी की बात निकारां चंद्रमा की खसरा होने का कारण क्या है यानि कि म वायरस के द्वारा मीजल्स फेलता है सामान सती में हिर्दै से आने वाले रक्त का कितना प्रतिसत भाग गुर्दे को मिलता है तो लगबग 24 प्रतिसत भाग गुर्दे को मिलता है रक्त का 24 प्रतिसत भाग इसके, LED oxide, यानि कि PBO, का वैपारिक नाम क्या है, तो PBO का वैपारिक नाम है, लिथार्ज, इसको बोलते हैं, पीवी, अगला है हिंदुस्तान और्गेनिक केमिकल लिमिटेड कहां इस्थित है तो कुलावा में माराष्ट में माराष्ट के कुलावा में हिंदुस्तान और्गेनिक केमिकल लिमिटेड इस्थित है इस्तंदारी प्राणियों में रख्त का सबसे अधिक्तम ताप किस पसु का होता है तो भेल का अधिक्तम ताप मानु होता है इस्तंदारी पसुओं में जितने भी हैं सभी में सबसे बुद्यमान भी माने जाती है यही Radioactive T nearly की Ikai क्या है तो वेकरल Radioactive T gangster की Ikai है कि मैडम क्यूरी के लिए क्या थे ऐस्मेंड बेक्रल को रिक है सरी मैडम क्यूरी वह पेरी क्यूरी थे ठीक है धनी से Sumbhaंदित बिज्ञान को हम aqusatic कहते है aqusatic इलेक्टरन की बिराम उर्जा कितनी होती है तो 0.5 M-E-B परदीप्त घनत का क्या मात्रक होता है परदीप्त घनत का मात्रक लक्स होता है लक्स असाबन देखा है आपने वही है परदीप्त घनत का मात्रक लक्स बादल का हवा में तैरने का क्या काराण है तो बायू की स्यानता अपने कम घनत के काराण बायू की स्यानता यानि कि बिसको सटी एवं अपने कम घनत के काराण ही बादल हवा में तैरते हैं जीवन के उदगव का प्रिधाम बैग्याइनिक बिभरं किस बैग्यानिक ने परिस्तोत किया था तो AI Opero-eした यनी गोपरं थे जिसनोंने जीवन के उदगव का प्रिधाम जो बैग्यानिक परिस्तोती कराने वो hopes और ने किया था अगला क्ウ chrome एंसुलिन ils की पानी का अधिक्तम तापमान किस टिपड़ी पर होता है तो पानी का अधिक्तम तापमान चार डिगरी सेल्सिस पर होता है पानी का अधिक्तम घनत जो होता है वो चार डिगरी सेल्सिस पर एपीलेपसी रोग का सब्मन्द किस्से है तो एपीलेपसी रोग का सब्मन्द नारी संस्थान से है एपीलेपसी अंगे में बढ़ते हैं ड्रॉपसी की बीमारी के लिए कौन सा मिलावटी तेल उत्तरदाई पाया गया है ड्रॉपसी की बीमारी के लिए कौन सा मिलावटी तेल उत्तरदाई पाया गया है तो आंसर होगा अर्जी मोन आरजी मोन डॉपसी की बिमारी के लिए मिलाबटी तेल जो है वो आरजी मोन पाया गया है हड्डियों में फासपोरस किस रूप में पाया जाता है तो हड्डियों में फासपोरस जो है वो केलसियम फासफेट की रूप में पाया जाता है फिर से देखिए हड़िया में फास्पोरस किस रूप में पाए जाता है कैल्सियन फॉस्पेट की रूप में अगला कुछ्छा है किस उपकरण द्वारा द्वनी तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई नापी जाती है मूत्र में अगर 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 किस उपकरण आपके तो ब्रक किड़नी हमारी खराब होनी की समभावना जाती है मैनोमीटर से क्या नापते हैं? मैनोमीटर से हम गैसों का दाप नापते हैं अगला कुछ्चन है पायरोडॉक्सिन किसका रासानिक नाम है? तो पायरोडॉक्सिन जो है, वो विटामिन C का, विटामिन B6 का रासानिक नाम है पायरोडॉक्सिन मैनोमीटर से हम गैसों का दाप नापते हैं अभी उपर देखा है चार अर्द आयूओं के पस्चाद किसी रेडियो एक्टिव अधारत का कितना भाग अविघट रह जाएगा एक पटे वाग सुस्क छिपा यानि जीरॉ इरॉप्स थैल्मिया बड़ा हिंदी बड़ा कठे नाम है इगलिस देख लिए जया जीरॉप्स थैल्मिया किस के कारण होता है विटामिन A की कमी के कारण आँखों का रोगए जीरॉप थैल्मिया sodium के किस योगिक को बाटर गलास कहा जाता है sodium silicate को हम बाटर गलास के नाम से जानते हैं चुम्बिकी दृष्टी से oxygen क्या है तो oxygen जो है वो एक अनुचुम्बिकी है चुम्बिकी दृष्टी से oxygen अनुचुम्बिकी है एक radio तत्व जिसका परमालू किरमांग जैड है इससे एक बीटा कर उत्षरजित होने पर कितना हो जाएगा तो ये जैड प्लस बन हो जाएगा एक बीटा कर निकरने पर परमालू किरमांग में एक की प्रद्धी होती है रदर फोर्ड ने वहतकी में किस मूल कड की खोज की थी तो प्रोटॉन की खोज की थी रदरफोर्ड ने रग्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता अगर आपको हीमोफेलियर हो गए तो रग्त का थक्का नहीं जमेगा आपका रग्त नहीं रुकने वाला डिने उपस्तित होता है कि इंद्रक में आनू विंसंत आनू बंसिक्ता की भूमे का किसने दिखाई थी तो ग्रेगर जौन मेंडल ने आनू बंसिक्ता की भूम का दी थी एक परमाडू एकाई एक परमाडू द्रमान एकाई एक A.M.U को पूर्ण रूप से उर्जा में परिवर्थित करने पर कितनी उर्जा मुक्त होती है तो 931 M.E.B. उर्जा मुक्त होती है आँगे बढ़ते हैं और लास्ट कुश्चन देखते हैं आज का पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार की लेंस की बाती कार करता है तो पानी में हवा का बुलबुला जाए वो अबतर लेंस की बाती कार करता है इलेक्टरन बोल्ट किस बहुत एक रासानिक का मात्रक है इलेक्टरन बोल्ट उर्जा का मात्रक है तो यहां तक दोस्तों कुश्चन थे मैंने आपको 100 टॉफ 100 कुश्चन करा दिये हैं पार्ट टू में आपको वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर लाइक करना चलिए हम मिलते हैं अगले पार्ट में अभी इतना ही धन्यवाद